मेरे सभी विधायक साथी, सभी मंत्रीगण और जो मीडिया के ज़रिए आज मेरी बातों को सुन पा रहे हैं, उन सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार, प्रणाम, सत श्री अकाल। Punjab के लोगों का हम बेहद शुक्रिया अदा करना चाहते हैं। Punjab के लोगों ने दो साल पहले हम जैसे मामूली लोगों को, आम लोगों को इतना भारी बहुमत देके जिताया था और उस वक्त के जितने बड़े-बड़े नेता थे, नामी गिरामी नेता, 10-10, 15-15, 20-20, 25-25 साल के विधायक थे, मंत्री थे, इतने बड़े-बड़े पैसे वाले थे, सबको हरा के Punjab के लोगों ने इतिहास रचा था और 117 में से बानवे सीट हम लोगों को दी थी। Punjab के लोगों का हम जितना शुक्रिया अदा करें, हम उनका एहसान पूरा नहीं कर सकते। उनका एहसान अदा करने के लिए एक ही कोशिश जारी है। पिछले दो साल से रात दिन 24 घंटे हमारी सरकार, Bhagwant Mann साहब मुख्यमंत्री, हमारे सारे मंत्री, सारे विधायक, रात दिन 24 घंटे हमारी सरकार Punjab के लोगों की सेवा कर रही है। और Punjab में मुझे बेहद खुशी है ये कहते हुए कि आज दो साल के बाद Punjab के बच्चे बच्चे से पूछ लो, यहाँ तक कि दूसरी पार्टी वालों से भी पूछ लो, सब लोग एक ही बात बोलते हैं, 75 साल में ऐसी सरकार हमने नहीं देखी। बच्चा बच्चा Punjab का बोलता है 75 साल में ऐसी सरकार हमने नहीं देखी। इतनी ईमानदार सरकार, इतनी मेहनती सरकार, रोज नए नए आइडिया लेके आते हैं, नए नए आइडिया लेके आते हैं और जनता के लिए काम कर रहे हैं। एक टाइम ऐसा था जब Punjab के अंदर पूरी नेगेटिविटी होती थी, लॉ एंड ऑर्डर की समस्या थी, महंगाई थी, बिजली के बिल बढ़ रहे थे लोगों के, बिजली आती नहीं थी, किसान दुखी थे, व्यापारी दुखी थे, व्यापारी और इंडस्ट्रियलिस्ट उद्योगपति छोड़ छोड़ के जा रहे थे, चारों तरफ नेगेटिविटी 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 थी Punjab के अंदर। आज चारों तरफ पॉजिटिविटी है, व्यापारी वापस आ रहे हैं, उद्योगपति वापस आ रहे हैं, ढेरों उद्योगपति अब Punjab के अंदर अपनी इंडस्ट्री खोलना चाहते हैं, बच्चों को रोजगार मिल रहे हैं, नौकरियां पक्की हो रही हैं, रोज इतने मोहल्ला क्लिनिक का उद्घाटन हो रहा है, नए नए मोहल्ला क्लिनिक, कोने कोने में मोहल्ला क्लिनिक बन रहे हैं। Punjab के लोगों की बिजली मुफ्त हो गई, और क्या चाहिए। पहले आठ आठ दस दस घंटे के पावर कट लगते थे, अब 24 घंटे बिजली मिलने लगी है। शानदार स्कूल बन रहे हैं, लोगों को विश्वास नहीं होता ऐसे सरकारी स्कूल हो सकते हैं।
खूब काम हो रहा है चारों तरफ। पहले कर्मचारी टंकियों पे चढ़े रहते थे, अब वो टीचर पक्के हो गए और वो अपने स्कूल के अंदर पढ़ा रहे हैं। अब आपको टंकी पे कर्मचारी चढ़े हुए नहीं मिलेंगे। खूब काम चल रहा है, लेकिन अभी खूब काम करना बाकी है, बहुत काम करना बाकी है। Punjab के लोगों को हम अपना माई बाप मानते हैं। जनता माई बाप होती है, सरकार नौकर होती है। जनतंत्र के अंदर सरकार नौकर होती है, जनता मालिक होती है। हम Punjab की जनता को अपना मालिक मानते हैं, हम सेवक हैं।